Hello friends, welcome to PG classes making way through shortcuts. तो दोस्तों आज है हमारा लेक्चर नंबर थ्री, जिसमें हम लोग कवर करेंगे नेकलेस प्रॉब्लम्स। ठीक है, आपको कंफ्यूजन होती है कि नेकलेस में n minus one by two factorial ही क्यों होता है और सर्कुलर अरेंजमेंट उसमें एन माइनस वन फैक्टोरियल क्यों होता है। जो हम पढ़ते आए हैं अभी तक Permutation, उसको क्या बोलते हैं? उसको बोलते हैं लीनियर Permutation. ठीक है, वो कौन सी होती है? वो होती है लीनियर Permutation. अब हम पढ़ेंगे सर्कुलर में क्या डिफरेंस होता है और नेकलेस वाले प्रॉब्लम में ऐसी आती क्यों है, कहाँ से आती है। फार्मूला तो हमको पता होता है कि सर्कुलर में एन माइनस वन फैक्टोरियल होता है और नेकलेस में n minus one by two factorial होता है, लेकिन वो आता कहाँ से है, कैसे आता है, वो मैं आप लोगों को इसमें बताऊंगा, एक एक चीज़ करके बताऊंगा। उसके बाद इसी वीडियो में हम लोग देखेंगे प्रोबेबिलिटी और Permutation में डिफरेंस क्या है, कैसे पता चलता है कोई कोई क्वेश्चन प्रोबेबिलिटी का है या Permutation का है। ठीक है, तो चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं लीनियर Permutation की, जो हम लोग अभी तक पढ़ते आए हैं। ठीक है, लीनियर Permutation मतलब लीनियर, आपको पता है कि लीनियर का क्या मतलब होता है, स्ट्रेट लाइन। ठीक है, तो मतलब जिसका स्टार्टिंग पॉइंट भी होता है और उसका एंड पॉइंट भी होता है। ठीक है, लीनियर के केस में क्या होता है, स्टार्टिंग पॉइंट भी होता है तो एंड पॉइंट भी होता है उसका। सपोज हमारे पास क्या है, तीन अल्फ़ाबेट्स हैं, कौन से, ए बी सी। तो कितने वेज हैं आपके पास कि आप इसको अरेंज कर सकते हो? आपको थ्री फैक्टोरियल वेज हैं, मतलब सिक्स वेज हैं। कैसे हैं देखो, A B C, A C B, B A C, B C A, C A B, C B A, आपके पास टोटल कितने वेज हैं आप इसको अरेंज कर सकते हो in case of linear Permutation. आपके पास कितने वेज हैं? आपके पास सिक्स नंबर ऑफ वेज हैं, मतलब three factorial number of ways हैं आपके पास। यही केस अगर हम सर्कुलर के केस में आ जाए तो देखते हैं सर्कुलर में क्या होता है। सपोज अब आपके पास क्या है, दो आ, मतलब आपके पास सर्कल है ना, सर्कल के केस में आप देखो, अब आपके पास जो छः केसेस थे, छः केसेस मैंने यहाँ बनाए हैं। ठीक है, छः केस छः केस मैंने यहाँ बनाए हैं। जैसे ए बी सी था, तो मैं क्या कर रहा हूँ, आपको करना क्या है, या तो आप क्लॉकवाइज चलो या तो आप एंटी क्लॉकवाइज चलो। आप पहले अपनी एक पोजीशन जो है उसको डिफाइन कर लो, क्योंकि सर्कल जो है उसका एंड पॉइंट कोई नहीं है, उसका स्टार्ट पॉइंट कोई नहीं होता, उसका एंड पॉइंट कोई नहीं होता। ठीक है, तो आप क्या करो, एक पॉइंट को फिक्स कर लो कि वहाँ से आप क्या कर रहे हो, क्लॉकवाइज चल रहे हो या फिर वहाँ से आप एंटी क्लॉक चल रहे हो। ठीक है, तो मैं क्या कर रहा हूँ, मैं यहाँ से क्लॉकवाइज लेके चल रहा हूँ, आप चाहे एंटी क्लॉक लेके चलो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता उससे। तो क्या है, ए बी सी, तो मैं क्लॉकवाइज चला तो आया ए बी सी पहले में, दूसरा है ए सी बी आया ए सी बी, फिर बी ए सी, बी ए सी आया बी सी ए, ये बी सी ए आया सी ए बी, सी ए बी, ये आ गया सी बी ए और ये आ गया सी बी ए। आप क्या करो, ध्यान से इन छः कॉम्बिनेशंस को देखो। आप देखो कि इनमें से कौन कौन से कॉम्बिनेशन सेम है। <clears throat> Sir कोई भी सेम नहीं लग रहा, ये ए बी सी है, ये ए सी बी है, ये बी ए सी है, सेम कैसे हो सकते हैं? आप देखो, मैंने आपको क्या बोला स्टार्ट में कि आप लोग पहले देखो कि चलना कैसे है, क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉक। क्लॉकवाइज चलते हो तो ए को पकड़ लो, ए को फिक्स कर लो, एक पॉइंट को आपको क्या करना है, फिक्स करके चलना है सर्कल में, क्योंकि फिक्स पॉइंट तो इसका कोई है ही नहीं। तो ए को फिक्स कर लो और एंटी क्लॉकवाइज चलो। ठीक है, आप क्लॉकवाइज चलो तो ए बी सी। अब इस केस में देखो ए को फिक्स कर लो और क्लॉकवाइज चलो, क्या आ गया ए बी सी। इस केस में देखो ए और ए को फिक्स कर लो और क्लॉकवाइज चलो ए बी सी। मतलब ये केस जो मैंने ऐसे किया है ना बीच में, ये ये तीनों केस क्या हो गए, सेम हो गए। हमने एक चीज़ को फिक्स किया और फिर हम क्लॉकवाइज चले, चाहे आप एंटी क्लॉक चलो, एंटी क्लॉक चलोगे तो ए सी बी, इसमें भी चलोगे तो ए सी बी, इसमें भी चलोगे तो ए सी बी। तो आपने क्या देखा, <clears throat> सॉरी, कि मैंने एक पॉइंट जब फिक्स किया उसके बाद मैं चाहे एंटी क्लॉक चला चाहे मैं क्लॉकवाइज चला, ठीक है, तो क्या आ गया आपका, आपका आया तीनों केसेस ये सेम आए, ये वाला, ये वाला और ये वाला आपका केस जो है वो सेम आया। सिमिलरली आप इस केस में क्या कर लो, दूसरे वाले में आप क्या कर लो, ए को ही फिक्स दोबारा रखो, दोबारा क्लॉकवाइज चलो ए सी बी, इसमें ए को फिक्स रखो ए सी बी, इसमें ए को फिक्स रखो ए सी बी। तो मतलब ये तीनों केसेस आपके सेम होंगे, ये तीनों केसेस आपके सेम हो, सेम होंगे। तो आप अगर <clears throat> देखो तो आपके पास टोटल कितने केसेस हुए, जो सेम केसेस है उसको हम एक ही केस बना सकते हैं, ठीक है, कि मतलब वो ए बी सी हो गया और दूसरा क्या था ए सी बी, ठीक है। तो मतलब आपके पास टोटल कितने केस बने, दो केस बने। दो केस मतलब दो फैक्टोरियल, दो फैक्टोरियल मतलब टोटल कितने अल्फाबेट्स थे आपके पास, तीन थे, तो दो कैसे आया, तीन थे, तो मतलब दो माइनस वन फैक्टोरियल मतलब तभी आया टू फैक्टोरियल, मतलब टोटल केसेस मतलब एन माइनस वन किया तो क्या आएगा एन माइनस वन फैक्टोरियल। इसीलिए सर्कुलर के केस में क्या होता है, सर्कुलर के केस में आपका आता है N minus one factorial. I hope आपको चीज़ें समझ आ गई होंगी सर्कुलर के केस में क्यों एन माइनस वन होता है, <clears throat> लीनियर के केस में ऐसा क्यों नहीं होता, ठीक है, लीनियर के केस में एन फैक्टोरियल होता है, इसमें एन माइनस वन क्यों हुआ ये आपने देख लिया, आपको समझ आ गया होगा, क्योंकि इसमें तीन केस, तीन केस, तीन के केस में जब मैं लेके चल रहा हूँ तो उसमें ऐसा आ रहा है, सिचुएशन ऐसी बन रही है कि, अ, तीन जो चीज़ें हैं ये वाली और ये वाली और ये वाली ये सेम बन रही है, उसको हम एक मान के चल सकते हैं, ये वाली, ये वाली और ये वाली सेम बन रही है, उसको हम दूसरी मान सकते हैं। तो टोटल पॉसिबल वेज हमारे पास कितने बन रहे हैं, एट लास्ट हम देखा जाए तो दो ही बन रहे हैं। तो इसीलिए हम लोग क्या पॉसिबल केस है, या ए बी सी हो सकते हैं या ए सी बी हो सकता है। तो इसीलिए टू फैक्टोरियल जिसको हम थ्री माइनस वन फैक्टोरियल या फिर एन माइनस वन फैक्टोरियल, इसीलिए क्या होता है सर्कुलर के केस में एन माइनस वन फैक्टोरियल होता है, ठीक है। अब सर जो आपने वो दीदी की फ़ोटो लगाई थी ना थंबनेल पे, वो वाला बता दो, नेकलेस काफ़ी अच्छा था उनका, वो थोड़ा नेकलेस का बता दो, ठीक है। तो नेकलेस देख लो आप लोग। अब नेकलेस प्रॉब्लम में क्या होता है, क्यों नेकलेस प्रॉब्लम में N minus one by two factorial होता है, ठीक है, क्यों नेकलेस प्रॉब्लम में N minus one by two factorial होता है, क्यों नहीं इसमें, क्योंकि ये भी सर्कुलर है, एक किस्म का देखा जाए नेकलेस है तो सर्कुलर ही होता है, ठीक है। तो यहाँ पे क्यों एन माइनस वन क्यों नहीं होता, यहाँ पे N minus one by two factorial क्यों होता है। अब पहले आप मेरी ये बात ध्यान से सुनना, जो हम लोग नेकलेस लेके चलते हैं ना, नेकलेस हम लोग जो Permutation एंड कॉम्बिनेशन में हम लोग पढ़ते हैं, नेकलेस बोलते हैं, वो बीड्स का पढ़ते हैं, ठीक है। बीड्स मतलब जो गोल वाले मोती होते हैं ना, मोती टाइप, ठीक है, जो मोती टाइप होते हैं ना, जो बिल्कुल राउंड होते हैं, ठीक है, तो वो वाले नेकलेस की हम लोग बात करते हैं, ठीक है। आप लोग ये चीज़ ध्यान से समझना, ठीक है, तभी आपको ये कंसेप्ट जो है वो समझ आएगा। तो हम लोग कौन से नेकलेस की लेके चलते हैं मैं आपको बता देता हूँ। नेकलेस कैसा, इस तरह का नेकलेस जो होता है, ठीक है, इस नेकलेस को लेके चलते हैं, ऐसे नेकलेस को लेके चलते हैं हम लोग Permutation एंड कॉम्बिनेशन में। अब इस नेकलेस को अगर आप देखो ठीक है, अब इस नेकलेस को अगर आप उल्टा करके भी पहनोगे तब भी वैसा ही आएगा। मतलब आप सर्कल, ये सर्कुलर है ना सारे, स्फेरिकल है ना सारे, तो इसको आप अगर उल्टा भी कर दोगे तब भी ये सेम ही होगा। जैसे हम लोग ऐसे पढ़ते थे, जब हमने सर्कुलर पढ़ा तो हमने क्या देखा, हमारे पास दो कॉम्बिनेशन बनते हैं, ए सी बी और दूसरा बनता है ए बी सी। ठीक है, लेकिन यहाँ पे क्यों क्या होगा, यहाँ पे सर्कुलर के केस में वहाँ पे हमने बीड्स का नहीं पढ़ा था, अभी हमने सिर्फ पर्सन्स का या कुछ अल्फ़ाबेट्स का या लेटर्स का ऐसे पढ़ा था। तो जब हम इसको ए सी बी को ऐसे देखते हैं तो ये अलग है, जब हम ऐसे देखते हैं तो ए बी सी अलग है, क्योंकि यहाँ पे अभी बी आ रहा है, पहले सी आ रहा था। लेकिन जब आप ऐसे नेकलेस को उल्टा करोगे तो आप नेकलेस को सीधा भी पहन सकते हो, नेकलेस को उल्टा भी पहन सकते हो, ऐसे वाले नेकलेस को वो सेम ही होगा। तो मतलब इसमें क्या पॉसिबल केसेस बनेंगे, सर्कुलर से केसेस आधे हो जाएंगे, टू डिवाइड बाय टू आ जाएगा। समझ आई बात? सर्कुलर में कितना होता है, एन माइनस वन फैक्टोरियल। ठीक है, सर्कुलर के केस में क्या होता है, एन माइनस वन फैक्टोरियल, लेकिन नेकलेस के केस में आप उसको सीधा भी पहन सकते हो, आप इसको उल्टा भी पहन सकते हो। तो इसमें क्या हो जाएगा, डिवाइड बाय टू, इसीलिए होता है, इसीलिए नेकलेस के केस में प्रोबेबिलिटी क्या आती है, प्रोबेबिलिटी सॉरी Permutation क्या आता है, N minus one factorial by two आता है इस केस में। ठीक है, I hope अब आप समझ गए होंगे ये चीज़ें। तो जब तक अब सर जो अपनी दीदी वहाँ पे बनाई थी उसने तो ऐसा नेकलेस नहीं पहना था, तो वो मैंने आप लोगों को अट्रैक्ट करने के लिए ही बनाई थी, मेरे को पता है आप तब तभी वीडियो देखोगे, तो वो दीदी इसलिए बनाई थी, वो दीदी इसलिए ली थी वहाँ से, मैंने गूगल से उठाई थी। ठीक है, तो क्या करना है, नेकलेस कौन सा, ऐसा वाला नेकलेस। जब भी नेकलेस की बात होगी तो नेकलेस वैसे नेकलेस की बात होगी जिसमें मोती वगैरह लगे होंगे, जो कि सिमेट्रिकल नेकलेस हम लोग इसको बोलते हैं। ठीक है, तभी ये डिवाइड बाय टू हो जाएगा। ठीक है, अब हम एक क्वेश्चन देखते हैं। अब इसमें किस तरह, इसमें क्वेश्चंस जो होते हैं ना नेकलेस वाले में, क्वेश्चन इसमें आसान ही होता है, सिर्फ आपको कंसेप्ट था जो समझना था। जब आपको कंसेप्ट समझ आ गया तो उसके बाद क्वेश्चन जो है वो आसान नहीं होंगे। जैसे क्वेश्चन किस तरह के पूछे जाते हैं, in how many ways seven beads, ठीक है, आपको लिखा रहता है seven beads can be arrange to form a necklace. ठीक है, सात बीड्स है हमारे पास, उसको हम किस तरह से अरेंज कर सकते हैं कि हम लोग नेकलेस बना पाए। तो सेवन बीड्स है तो मतलब क्या होगा, N minus one by two factorial, मतलब सेवन माइनस वन मतलब सिक्स फैक्टोरियल बाय टू होगा। तो सिक्स फैक्टोरियल आपको पता है किसके बराबर होता है, आप करके देख लेना, सिक्स फाइव फोर ऐसे करके डिवाइड बाय टू, तो आपको आंसर मिल जाएगा। इसका आंसर आएगा थ्री सिक्सटी। ठीक है, ठीक है, तो I hope आपको ये चीज़ समझ आ गई होगी। तो ऐसे ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं, कितने भी बीड्स दे दिए जाएंगे आपको कि नेकलेस बनाने के लिए, आ, मतलब कितने अरेंजमेंट्स होंगे, कितने पॉसिबल वेज होंगे कि उसमें हम नेकलेस बना सकते हैं। तो क्या होगा, N minus one by two factorial. जब हम क्वेश्चंस पढ़ेंगे तो वहाँ पे हम <clears throat> N C E R T में अगर क्वेश्चन होंगे तो वहाँ से लेंगे, नहीं तो जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आए होंगे इसके रिलेटेड तो हम लोग सारे क्वेश्चन वहाँ पे देखेंगे। अब हम एक क्वेश्चन करते हैं जो कि जिसमें आपको कन्फ्यूजन हो सकती है, मैं बताऊँगा किस तरीके से हो सकती है, हम लोग देखते हैं आगे। ठीक है, क्वेश्चन क्या है, in how many ways can seven Indians, five Pakistanis and six duck Dutch be seated in a row so that all persons of the same nationality sit together. ठीक है, क्वेश्चन पढ़ लिया आपने, क्या क्वेश्चन है, कितने इंडियंस हैं, सेवन इंडियंस, फाइव पाकिस्तानीज और सिक्स डच, ठीक है। अब सर्कुलर का नहीं है, ये रो है। क्या बोला उन्होंने? Be seated in a row so that all person of the same nationality sit together. मतलब सेम नेशनल, मतलब इंडियंस जो है वो साथ में बैठने चाहिए, पाकिस्तानीज जो है वो साथ में बैठने चाहिए और डच वाले जो हैं वो साथ में बैठने चाहिए। तो कितनी पॉसिबिलिटीज़ हैं। पहले आप इंडियन, पहले आप देखो, ठीक है, साथ में बैठने चाहिए। जब मैंने आपको बोला था सिट टुगेदर वाला क्वेश्चन होता है तो हम लोग उसको एक यूनिट कंसीडर करके चलते हैं। तो सात इंडियन जो है वो एक यूनिट कंसीडर करके चलेंगे उसको, पांच पाकिस्तानी को दूसरा यूनिट, सिक्स, सिक्स डच को तीसरा यूनिट। तो पहले क्या हो गया, तीन फैक्टोरियल हो गया, ठीक है। ये आ गया कि कितने में आप उसको अरेंज कर सकते हो, ठीक है। ये आ गया आपका क्या कि आप जब हमने उसको एक यूनिट लेके चला तो क्या हो गया, I P D, मतलब इंडियन, पाकिस्तानी और डच, ये एक यूनिट, ये एक यूनिट, ये और एक यूनिट ये, क्योंकि ये साथ में बैठने वाले हैं। अब सात इंडियन जो है आपस में अपने आप को कितनी वेज में अरेंज कर सकते हैं, क्योंकि सात इंडियंस हैं तो सारे डिफरेंट हो, डिफरेंट होंगे ना। जैसे A I one, I two, I three ऐसे सात पर्सन है, तो I one की जगह पहले I one हो सकता है, फिर, अ, आई सेवन हो सकता है, या फिर पहले आई सेवन हो सकता है, फिर I one हो सकता है। ऐसे वो कितने वेज में अरेंज कर सकते हैं अपने आप को, सेवन फैक्टोरियल वेज में। सिमिलरली आपका जो पाकिस्तानीज हैं वो कितनी वेज में अरेंज कर सकते हैं अपने आप को, वो कर सकते हैं फाइव फैक्टोरियल वेज में। सिमिलरली डच वाले कितने में कर सकते हैं, सिक्स फैक्टोरियल वेज में। दोबारा देख लो एक बार। सबसे पहले आपका आ गया तीन यूनिट्स। तीन यूनिट्स मतलब जो भी एक साथ बैठ रहे हैं उसको हम एक यूनिट मान के चलते हैं। तो एक यूनिट इंडियंस, एक यूनिट पाकिस्तानीज, एक यूनिट डच, तो क्या आ गया आपका थ्री यूनिट्स इनटू, ठीक है, क्योंकि सारे बैठ रहे हैं, सारा काम करना है, कोई भी छूट नहीं रहा हमारा, तो मल्टीप्लिकेशन प्रिंसिपल, ठीक है। सेवन इंडियंस हैं तो कितने वेज में अपने आप को अरेंज कर सकते हैं, सेवन फैक्टोरियल वेज में। फाइव पाकिस्तानीज हैं तो फाइव फैक्टोरियल वेज में, सिक्स डच हैं तो सिक्स फैक्टोरियल वेज में। जब आप इसको मल्टीप्लाई करोगे तो आंसर जितना भी आएगा वो आंसर, मल्टीप्लाई करना है ही नहीं, इसका आंसर यहाँ पे दिया हुआ है seven five six into three, तो ये इसका आंसर हो गया सी पार्ट, ठीक है। अच्छा क्वेश्चन था। आप लोग गलती क्या करते हो इसमें कि थ्री फैक्टोरियल नहीं करते हो, आप लोग क्या करते हो seven factorial Indian, five factorial Pakistani, six जो है वो डच, आप लोग यहाँ तक करके छोड़ आते हो, जो कि आंसर उन्होंने दिया भी हुआ है, और यहाँ पे गलती हो जाती है, ठीक है। तो ये आपका कंसेप्ट था।
तो आज के लिए इतना ही रखते हैं। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी, आपको कंसेप्ट समझ आया होगा, जिस मोटिव से मैंने वीडियो बनाई थी वो आपको समझ आया होगा कि क्यों नेकलेस में ऐसा होता है, क्यों Circular Permutation में ऐसा होता है, क्यों लीनियर में ऐसा होता है, तो वो सारी चीज़ें आपको क्लियर हुई होंगी, ठीक है। तो ऐसे ही और वीडियोस के लिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि रेगुलर अपडेट्स आपको मिलते रहें, और फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करें ताकि अगर आपको कोई चीज़ आ रही है तो ऐसे आप शेयर चाहे मत करो, लेकिन ये चीज़ अगर जैसे आपने मैंने बताया आपको कि ज़ीरो फैक्टोरियल वन होता है, anything raise to power zero होता है, anything raise to power zero equal to one होता है, या फिर सर्कुलर में ऐसा क्यों होता है, आप लोग दोस्तों को पूछ सकते हो, उनको बता सकते हो, अगर उनको नहीं पता है उनको समझा सकते हो, तो शेयर ज़रूर करना दोस्तों के साथ, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं, thank you.